यह द्यान सुत्र है Meditation is being open, receptive and in harmony with the universe ध्यान इस जगत के साथ खुला हुआ होना, ग्रहन सील होना और समस्वर्ता में होना है receptive, open and in harmony खुले हुए, ग्रहन सील और समस्वर्ता में इन बातों का सरवाधिक उपयोग किया गया है मैंने भी इन सब्दों का बहुत उपयोग किया है और देखा जाए तो ये आधार भूत और सबसे महत्वपून शब्द हैं और इन सब्दों के पीछे जो स्तमज है वो भी सुत्र कहता है कि ध्यान और क्या है ध्यान से हम किसी रहस्य लोग में जाने की बात नहीं कर रहे है या कोई रहस्यात्मक दुनिया रचने की बात नहीं है ध्यान तो जहां है वही होना है लेकिन उस होने को ही रुपांतरित कर लेना है और वो होगा कैसे जब ये पूरा जगत जो हमारे चारों तरब परिव्यापत है इसके प्रति हम खुलेंगे इसके प्रति हम ग्रहन सील होंगे और उसकी लै में आएंगे उसकी हार्मनी में उसकी सम्चवरता में तो इसका जो परिणाम होगा इसकी जो निश्पत्ति होगी वही ध्यान होगा अभी के बैक्ति की समस्या क्या है तमाम कारणों से पूर्वाग्रहों से भी और जाने अंजाने जो भय हैं उनके कारण बैक्ति बंद हो गया है ग्रहंट सील नहीं रह गया है और उसके जीवन की लए उसकी जो हार्मनी है वो टूटी टूटी सी अब इसका परिनाम क्या होता है कि बेक्ति अपने भीतर भी बंद होता चला जाता है अपने भीतर भी उसकी जो लए है वो टूटी चली जाती है तो ये स्तामानिसी प्रक्रिया ब्यक्ति के भीतर कई तरह के सारीरिक मानसिक अस्वास्ति को लेकर आ जाती है जो ब्यक्ति के भीतर की भावना है और जो उसके भीतर की जीवन सहली है पूरे जगत पर भी लागू होती है और व्यक्ति के स्वैम के प्रति भी लागू होती है आज के मनुष्य की देखा जाए सबसे बड़ी दुर्गटना यही है कि हम न जाने किन कारणों से न जाने किन दुष्चिंताओं और भायों के कारण हम बंद हो गए है बेक्ति को लगता है कि अगर हम खुलते हैं तो हम कही नश्ट ना हो जाएं selective हो गया है उसका खुलना, grand seal होना और ऐसे में क्या है कि अस्तित्तों का जो चमतकार है, उसका जो प्रशाद है उसकी जो अनुकम्पा है फिर उसके लिए हम बंद हो जाते और फिर बिक्ति को लगता है कि अस्तित्तों हमें सहयोग नहीं करता ये जगत तो बिलकुल जैसे हमारे विप्रीच जा रहा है ऐसा नहीं कि कुछ विप्रीच जा रहा है हम ही नहीं खुले हुए खुलने में और grand seal होने में थोड़ा सुरुवात में घबडा हट तो होती है बेक्ति को क्योंकि सब कुछ तुम्हारे मन माफिक नहीं होगा सब कुछ वैसा नहीं होगा जैसा तुम सोचते हो लेकिन ऐसा हम मानके ही क्यों चले कि जो हम सोचते हैं वही सही है अस्तित्त की जो एक व्यापक समझ है वो भी बहुत महत्तपून है तो जो व्यक्ति अस्तित्त के प्रति खुल जाता है अर्थात पूरे जगत के प्रति खुल जाता है ग्रहन्ट सील हो जाता है तो वो जो व्यापक समझ है अस्तित्त की वो उसके जीवन को निर्देशित करने लगती है गाइड करने लगती है इसका परिणाम क्या होता है कि उसके बेक्तिगत जीवन में भी जो खुला पनाता है जो ग्रहन सीलता आती है जो हर्मनी आती है तो उसके सरीर मन और उसके चैतने में उसका समावेस हो जाता है और फिर सारीरिक मानसिक स्वास्त हर तल पर उसको उपलब्द होता है तो जो बातें हमको बहुत साधारन दिखाई देती है वो अक्सर उतनी साधारन नहीं होती वो असाधारन होती साधारन ही इस जीवन में सबसे असाधारन है अगर ये हमको लगता है कि openness, receptivity, harmony बड़ी साधारन सी बात है तो हमें explore करना पड़े क्या हमारे अंदर सचमुच में हैं वो अगर हैं तो फिर ध्यान है और अगर वो नहीं है तो ध्यान नहीं है क्योंकि ध्यान का मतलब भी वही है openness, receptivity और harmony खुलापन, ग्रहन सीलता और समस्वरता ध्यान का आधार है इसी पर सारी ध्यान के फिर इमारत खड़ी होगी हमको अपने जीवन से हर तरे का जो पूर्वा ग्रेव हटाना पड़ेगा इसके लिए स्विकार में आना पड़ेगा अस्तित्य के प्रतिक आस्था में आना पड़ेगा तभी हम खुल पाएंगे भय बंद कर देता है हमको जब हम अभय में जाते हैं तब ही हम खुलते हैं तो अभय की अवस्था को लाना और अभय की अवस्था को लाने के लिए स्विकार को लाना और आस्था को लाना स्विकार और आस्था से जब हम भरते हैं कि ये जगत जो है ये जो अस्तित्त है ये निर्जीव नहीं है इसकी अपनी एक सजीवता है इसकी अपनी एक जीवनतता है और इसमें जो कुछ भी अंतर समंधित जीवन है उस सब का ध्यान रखा जाता है जैसे शरीर में हम अपनी हर अंग का ध्यान रखते हैं ऐसे ही इस अस्तित्त के हम भी नन्हे से ही अंग हैं तो अस्तित्त हमारा ध्यान रखता है ये आस्था रखना और जीवन की विविदताओं का स्विकार करना तब हम खुल जाते हैं फिर ग्रहेंट सील हो जाते हैं और उ घर में रह रहे हो उसके खिड़कियां हैं दर्वाजें हैं आप बहुत भैवीत हो जाओ या आप किसी और भावना के सिकार हो जाओ खिड़की दर्वाजे बंद कर दो खुला पन उसका चला जाए खुला पन गया तो ग्रहन सिलता गई तो जिन बातों से तुम दर रहे थे वो हो सकता है उनसे तुम बच जाओ कि धूल ना जाए आंधी ना जाए तुमारे दर में कोई कीड़ा मकोडा ना जाए लेकिन तुम और भी तमाम चीजों से बच जाओगे कि अच्छी हवाएं आएंगी वो भी तो नहीं आएंगी कीड़े मकोडे ही नहीं सुन्दर और चीज़े भी आएंगी आतित ही आएंगे मिहमान आएंगे तुम खोलोगे ही नहीं तो फिर कैसे कुछ होगा भय में बिक्ति इसी तरह से शिकूर कर बंद हो जाता है अभय में उखोलता है, और अगर कुछ अरूचिकर आता है जो तुम्हें समझ में नहीं पढ़ता, तो उसके साथ तुम जीना सिखते हो, निपटना सिखते हो, और जो सार्थक है, जो तुम को लगता है कि तुम्हारे लिए उचित है, उसको तुम अपने जीवन में अच्छे कैसे समारना और समधना शीखते हूं। यह इक कौसल है पूरा। कि जो तुम्हें अभी ठीक नहीं लग रहा है अगर वो भी तुम्हारे जीवन में आता है तो ऊससे साथ तुम कैसे बढ़ार करोंगेने और जो ठीक लग रहा है कैसे समाlles नहीं है। इसलिए ध्यान तो तुम्हें प्रतिवाशाली बनाता है, ध्यान किसी को मूर नहीं बना देता, अगर ध्यानी बिलकुल मूर हो जाए तो ध्यान किया ही नहीं, एक कोशल है, एक बेक्ति की गुणवत्ता है कि वो कैसे जीवन को डिल करेगा, लेकिन खिड की दर्वाजे जैस सामने आएगा, उसमें से कुछ रूप हमें अरुचिकर हो सकते हैं, और कुछ रुचिकर हो सकते हैं, रुचिकर अरुचिकर से हम तटस्त हो जाएंगे, और जब हम तटस्त होंगे, तो हम उनके बारे में ठीक ठीक समझ बिक्सित कर पाएंगे, उनका करना क्या है, उनके सा तो फिर जो रंग तुमारे पास आए हैं तुम उनसे अरुची नहीं दिखा होगे। मान लेजे तुमको गुलाबी रंग पसंद था, तुमको आस्मानी रंग पसंद था, और तुमने देखा काला, कत्थाई, भूरा रंग भी तुमारे पास आगया। तुमने का ये नहीं चाहिए था मुझको, लेकिन अच्छी कलाकरती बनाने के लिए उन रंगों की भी जरुदत पड़ती है। कई बार उसमें तुमने काला इस्तेमाली नहीं किया, तो वो कलाकरती बनी नहीं पाएगी, कोई पैंटिंग कहां बन पाएगी। केवल वो तुमारे गुलाबी आस्मानी रंगों से दुबनती नहीं। तो ऐसे ही जीवन भी कलाकरती की तरह है। तो जिनको हम कई बार बुरा समझते हैं, वो भी उसको एक अलग रूप और आकार देने का काम करती है। कोई भी परिस्थिति, कोई भी घटना अगर हमारे जीवन में आई हैं, तो उस अस्तित्यों के माध्यम से ही आई हैं, तो हमेशा इसको इसी तरह से स्विकार करना चाहिए। कि ये भी हमारे जीवन की कलाकरती में कुछ विकास परिस्कार ही करेगी। अब ये तुमारा कोशल है कि तुम उसको कैसे अपने जीवन में स्विकार करके उसका उपयोग करोगे। कि तुमारा करेगी। कि तुमारा कि लुमारा झाल कि पैसिare तुमillah